Sahraa Karimi filmmaker और डायरेक्टर है। वे Afghan Film Organisation की पहली महिला चेयरपर्सन है। उन्होंने 13 अगस्त को Twitter पर एक ओपन लेटर लिखा। इसमें उन्होंने Afghanistan में हो रहे अत्याचारों का जिक्र करते हुए इस संदेश को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने की अपील की। इस ओपन लेटर को अब फिल्म निर्देशक Anurag Kashyap ने अपने Instagram पर शेयर किया है। लोगों से अपील की है कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस लेटर की शुरुआत होती है, मेरा नाम Sahraa Karimi है और मैं एक फिल्म निर्देशक हूँ, साथ ही अफगान फिल्म की वर्तमान महानिदेशक हूँ, जो उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापित एकमात्र सरकारी स्वामित्व वाली फिल्म कंपनी है। Sahraa Karimi ने आगे लिखा है, मैं इसे टूटे दिल के साथ लिख रही हूँ और इस गहरी उम्मीद के साथ लिख रही हूँ कि आप मेरे खूबसूरत लोगों को, खासकर फिल्म मेकर्स को Taliban से बचाने में शामिल होंगे। Taliban ने पिछले कुछ हफ्तों में कई प्रांतों पर कब्जा कर लिया है। उन्होंने हमारे लोगों का नरसंहार किया, कई बच्चों का अपहरण किया, कई लड़कियों को चाइल्ड ब्राइड के रूप में अपने आदमियों को बेच दिया। उन्होंने एक महिला की हत्या उसकी पोशाक के लिए की। उन्होंने हमारे पसंदीदा हास्य कलाकारों में से एक को प्रताड़ित किया और मार डाला। उन्होंने एक ऐतिहासिक कवि को मार डाला। उन्होंने सरकार के कल्चर और मीडिया हेड को मार डाला। उन्होंने सरकार से जुड़े लोगों को मार डाला। उन्होंने कुछ आदमियों को सार्वजनिक रूप से फांसी पर लटका दिया। उन्होंने लाखों परिवारों को विस्थापित कर दिया। इन प्रांतों से भागने के बाद परिवार kabul में शिविरों में है, जहां वे बदहाली की स्थिति में हैं। वहां इन शिविरों में लूटपाट हो रही है, दूध के अभाव में बच्चों की मौत हो रही है। ये एक मानवीय संकट है, फिर भी दुनिया खामोश है। उन्होंने आगे लिखा है, हमें इस चुप्पी की आदत है, लेकिन हम जानते हैं कि ये उचित नहीं है। हम जानते हैं कि हमारे लोगों को छोड़ने का ये फैसला गलत है। बीस साल में हमने जो हासिल किया है वे सब अब बर्बाद हो रहा है। हमें आपकी आवाज़ की ज़रूरत है। मैंने अपने देश में एक फिल्म निर्माता के रूप में जिस चीज़ के लिए इतनी मेहनत की है, उसके टूटने की संभावना है। यदि Taliban सत्ता संभालता है तो वे सभी कलाओं पर प्रतिबंध लगा देंगे। मैं और अन्य फिल्म निर्माता उनकी हिट लिस्ट में अगले हो सकते हैं। वे महिलाओं के अधिकारों का हनन करेंगे और हमारी अभिव्यक्ति को मौन में दबा दिया जाएगा। वे आगे कहती हैं, जब Taliban सत्ता में था तब स्कूल जाने वाली लड़कियों की संख्या शून्य थी। तब से स्कूल में नौ मिलियन से अधिक अफगान लड़कियां हैं। Taliban द्वारा जीते गए तीसरे सबसे बड़े शहर हेरात में इसके विश्वविद्यालय में पचास परसेंट महिलाएं थीं। ये अविश्वसनीय उपलब्धियां हैं जिन्हें दुनिया नहीं जानती। इन कुछ हफ्तों में Taliban ने कई स्कूलों को तबाह कर दिया है और बीस लाख लड़कियों को फिर से स्कूल से निकाल दिया है। उन्होंने कहा, मैं इस दुनिया को नहीं समझती, मैं इस चुप्पी को नहीं समझती। मैं खड़ी हो जाऊंगी और अपने देश के लिए लड़ूंगी, लेकिन मैं इसे अकेले नहीं कर सकती। मुझे आप जैसे सहयोगी चाहिए। हमारे साथ क्या हो रहा है इस पर ध्यान देने में इस दुनिया की मदद करें। अपने देशों के प्रमुख मीडिया को Afghanistan में क्या हो रहा है ये बताकर हमारी मदद करें। Afghanistan के बाहर हमारी आवाज़ बने। यदि Taliban kabul पर कब्जा कर लेता है तो हमारे पास इंटरनेट या संचार के किसी अन्य माध्यम तक पहुंच नहीं हो सकती है।
कृपया अपने फिल्म निर्माताओं और कलाकारों को हमारी आवाज़ के रूप में समर्थन दें। इस तथ्य को अपने मीडिया के साथ साझा करें और अपने सोशल मीडिया पर हमारे बारे में लिखें। दुनिया हमारी ओर नहीं देखती है। हमें अफगान महिलाओं, बच्चों, कलाकारों और फिल्म निर्माताओं की ओर से आपके समर्थन और आवाज़ की ज़रूरत है। ये सबसे बड़ी मदद है जिसकी हमें अभी ज़रूरत है। कृपया हमारी मदद करें। इस दुनिया को अफगानों को छोड़ने न दें। कृपया kabul में Taliban के सत्ता में आने से पहले हमारी मदद करें। हमारे पास केवल कुछ दिन हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। हालांकि 15 अगस्त को खबर आई कि Taliban ने kabul पर कब्जा कर लिया है। Taliban के Afghanistan पर कब्जे के बाद राष्ट्रपति अशरफ गनी ने मुल्क छोड़ दिया है। खबरों के मुताबिक वे तजाकिस्तान जा रहे हैं। रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी से बात करते हुए राष्ट्रपति के ऑफिस की ओर से कहा गया है कि वे अशरफ गनी से जुड़ी जानकारी सुरक्षा कारणों से नहीं दे सकते। इस बीच Taliban के एक अधिकारी ने रॉयटर्स को बताया कि वे गनी के देश से जाने की खबरों की जांच कर रहे हैं। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी डेविड ने। शुक्रिया।